Hey guys, welcome back to another video. HP JBT special TET 15 अगस्त 2023 को आज कंडक्ट कराया गया। I hope अपने पिछले वाली जो अदर सेक्शन हैं जो हमने डिस्कस किए वो आपने देख लिए होंगे। हिंदी हिंदी नहीं, English, Psychology और Gk section. अब हम हिंदी section डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी व्यवस्था व्याकरण का अंग नहीं है? पद व्यवस्था व्याकरण का अंग नहीं है। Option D is correct. Actual में व्याकरण के मेनली तीन अंग हैं, वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। और पद व्यवस्था थोड़ा डिफरेंट लग रहा है, तो option D I think correct है। क्वेश्चन नंबर 62, किस बोली में साहित्य सृजन कम होता है? अब सबसे ज़्यादा जो साहित्य सृजन है वो ब्रिज भाषा, खड़ी बोली, कन्नौजी, इनमें तो काफ़ी है जो साहित्य है हिंदी में, लेकिन पहाड़ी भाषा में उतनी उत्पत्ति नहीं हो पाई है, तो I think option C is correct, पहाड़ी बोली में। अब बोली की यहाँ पे बात हो रही है डायरेक्ट, तो, तो I think option C is correct, पहाड़ी बोली में साहित्य सृजन कम होता है। क्वेश्चन नंबर 63 है, मानक भाषा का प्रयोग करते हैं। तो मानक भाषा होती है, उसका यूज़ करते हैं शिष्ट और सुशिक्षित लोग। ऑप्शन सी इज करेक्ट, इसका मैं बिल्कुल श्योर हूँ, ऑप्शन सी ही होगा इसमें, बिल्कुल करेक्ट है ये। शिष्ट और सुशिक्षित लोग ही मानक भाषा का प्रयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर 64 है, यहाँ पे सुमेलित, सुमेलित करना है, जो मेल एग्जैक्ट करेक्ट है वो यहाँ पे करना है। I think option C is correct, क्योंकि श, श, स, श ये उष्म व्यंजन है। ऑप्शन सी इज करेक्ट, उष्म व्यंजन। क्वेश्चन नंबर 65 है, अरबी फारसी का उपसर्ग किस शब्द में है? उपसर्ग वे होते हैं जो आगे लगते हैं, किसी वर्ड के आगे लगते हैं। जैसे उपसर्ग में उप, इसमें उपसर्ग है क्योंकि इसके आगे लगा है। जैसे सरताज में सर, सर जो है ये उपसर्ग है। अब सर जो वर्ड है ये अरबी फर, अरबी फारसी भाषा से लिया गया है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है इसमें। सरताज में सर जो उपसर्ग लगा है ये इस भाषा से है। ओके, तो option C correct. Question number 66 है, उत्तम पुरुष सर्वनाम का उदाहरण कौन सा है? अब उत्तम पुरुष सर्वनाम कौन से होते हैं? जैसे उत्तम पुरुष में सर्वनाम होते हैं जैसे मैं, हम, हम ऑप्शन में है, तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा, हम, सी इज करेक्ट आंसर. उत्तम पुरुष सर्वनाम का उदाहरण है हम। क्वेश्चन नंबर 67 है, पृथ्वी का विशेषण है। अब पृथ्वी का विशेषण होता है पार्थिव या वैश्विक या सांसारिक पूरा, जिसमें संसार, तो आई थिंक डी, हाँ पार्थ नहीं होगा, पार्थिव होगा। ऑप्शन डी इज करेक्ट, पार्थिव जो पृथ्वी शब्द है इसका विशेषण है पार्थिव, डी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 68 में बोलते हैं, आपने पुस्तक पढ़ी, वाक्य में कौन सा काल है? आपने पुस्तक पढ़ी यानी पढ़ ली है। अगर हम एलिमिनेट भी करें तो भविष्यत काल तो होगा नहीं, प्रातः काल भी नहीं होगा, भूतकाल भी नहीं है ये प्रॉपर, तो वर्तमान काल की कैटेगरी में ही आता है क्योंकि पुस्तक पढ़ी अभी आपने, तो ऑप्शन सी इज़ करेक्ट. अगर यहाँ पे थी होता तब ये भूतकाल होता है, पर यहाँ पे पढ़ी तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा इसमें, ये वर्तमान काल है। क्वेश्चन नंबर 69 है, श्री गणेश, श्री गणेश करना मुहावरे का अर्थ है। ये तो सभी का करेक्ट होना चाहिए। श्री गणेश, श्री गणेश करना यानी किसी कार्य की शुरुआत करना, गणेश की पूजा करना तो बिल्कुल नहीं होगा, कार्य संपन्न करना नहीं होगा, सोच विचार करना भी नहीं होगा, तो ऑप्शन सी ही करेक्ट होगा इसका। कार्य शुरू करना, किसी कार्य का जब शुरुआत होती है तो बोलते हैं कि श्री गणेश कर दिया हमने काम को, तो ऑप्शन सी करेक्ट है इसका। क्वेश्चन नंबर 70 है, क्वेश्चन नंबर 70, हाथ से नहीं चम्मच से भात खाओ वाक्य में कौन सा कारक है? तो आपादान तो नहीं होगा, आपादान में होता है जब किसी चीज़ की जुदाई होती है, संप्रदान के लिए कारक नहीं होगा। संबंध का के की सा से सी, संबंध है यहाँ पे हाथ से चम्मच से, ऑप्शन सी इज करेक्ट. संबंध जहाँ तक मेरी नॉलेज में है, जो मुझे लगता है, I think option C is correct. संबंध यहाँ, क्योंकि यहाँ संबंध बन रहा है, हाथ से नहीं चम्मच से खाओ भात खाओ, तो ऑप्शन संबंध यहाँ पे जो है लग रहा है, तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 71 है, हाथी का पर्यायवाची नहीं है। देखिए गयंद भी इसका पर्यायवाची है, गज भी हाथी का पर्यायवाची और मतंग भी इसका पर्यायवाची है, नाग, कुंभी, सिंदूर ये सारे इसके पर्यायवाची हैं, लेकिन सफरी इसका पर्यायवाची नहीं है, तो ऑप्शन डी सी सही उत्तर होगा इसका। सफरी जो है इसका पर्यायवाची नहीं है पूछा है, तो option C is correct. Question number 72 है, शुद्ध वर्तनी किस शब्द में है? तो ऑप्शन डी तो बिल्कुल गलत हो जाएगा, पश्चिम तो ऐसे लिखते ही नहीं है। परीक्षा में बड़ा र होता है, ये भी गलत है। आशीर्वाद कैसे लिखते हैं और दिनांक कैसे लिखते हैं, तो दिनांक बिल्कुल सही है। यहाँ पे एक माइनर सी मिस्टेक है, ये दिनांक गलत है क्योंकि यहाँ पे चंद्र बिंदु है, दिनांक में चंद्र बिंदु नहीं आता, यहाँ पे सिंपल बिंदु आता है। आशीर्वाद करेक्ट है। अब यहाँ देखो छोटी सी मिस्टेक है, अब इसमें सिर्फ चंद्र बिंदु और सिंपल बिंदी में यही फर्क है, तो यहाँ पे बहुत से बच्चे ट्रैप हुए होंगे, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन बी ही करेक्ट होगा। ओके, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इसमें, बाकी सारे गलत हैं। ऑप्शन बी इज करेक्ट, ये वाला दिनांक गलत है। क्वेश्चन नंबर 73 है, ड का उच्चारण स्थान कौन सा है? ड का उच्चारण स्थान है मूर्धा, कंठ, तालु, मूर्धा, क, च, ट, ये ट की श्रेणी में आता है, ट, ठ, ड, ढ, ढ, तो ढ ये सारे मूर्धन्य में आते हैं, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। मूर्धा, मूर्धा इसका जो है उच्चारण स्थान है, दांत से थोड़ा पीछे, so option B is correct. Question number 74 है, विलोम शब्द की दृष्टि से कौन सा शब्द युगम सही नहीं है? पाप पुण्य करेक्ट, राजा रानी करेक्ट, राजा रानी करेक्ट नहीं है, पाप पुण्य उल्टे हैं, आकाश पाताल उल्टे हैं, लेकिन राजा रानी उल्टे नहीं है।
सॉरी गाइस, राजा रानी भी अपोजिट वर्ड हैं, राजा अपोजिट जेंडर में अपोजिट हैं ये। ओके, जेंडर के आधार पे तो ये अपोजिट ही हैं, तो इसको हम अपोजिट की श्रेणी में ही काउंट करेंगे। आकाश पाताल भी अपोजिट, पाप पुण्य भी अपोजिट हैं एक दूसरे वर्ड एक दूसरे से, लेकिन जड़ चेतन का कोई यहाँ पे सेंस नहीं बन रहा है। ऑप्शन डी इज करेक्ट, जड़ चेतन ऑप्शन डी सही उत्तर होगा इसका। कई बार मिस्टेक हो जाती है हमसे भी। ओके, जैसे मैंने इंग्लिश वाले जो क्वेश्चन डिस्कस किए थे वहाँ पे जल्दबाजी में, वो वहाँ पे हाउस था, मैंने हॉर्स पढ़ दिया था उसे, तो गलतियाँ हो जाती हैं। I hope you are under you are enough to understand. Question number seventy five है, मौखिक अभिव्यक्ति का रूप चुनिए। पढ़ना, लिखना, दृश्य देखना, दुर्घटना का पता लगाना या दूरभाष वार्ता। दूरभाष वार्ता में मौखिक अभिव्यक्ति है, option D is correct. Question number seventy six है, किस शब्द में स्वर संधि नहीं है? भवन, अ और अ, पा, आ और अ बन रहा है यहाँ पे, यहाँ पे भी, तो यहाँ पे समयोग, तो यहाँ पे व्यंजन संधि है, तो यहाँ पे स्वर संधि नहीं है, तो ऑप्शन डी करेक्ट है इस पे, संयोग। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, कौन सा पत्र का प्रकार नहीं है? ये बधाई पत्र होता है, शिकायती पत्र भी होता है, प्रेम पत्र भी होता है, पारिवारिक पत्र। I think option A is correct, क्योंकि पारिवारिक पत्र थोड़ा, क्योंकि ये तीनों तो मेल खा रहे हैं, लेकिन ये थोड़ा पारिवारिक पत्र मेल नहीं खा रहा है, तो option A I think correct होगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, किस वर्ण को हम पढ़ नहीं सकते? उ, म, स में श में हलंत लगा है और वह आई थिंक ऑप्शन सी यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट है, option C is correct. Question number seventy nine, तलवार से हमला करना वाक्य में हमलावर प्रयोग करता है। जो तलवार है यहाँ पे ये एक शस्त्र है, क्योंकि शस्त्र वो होता है जो चलाते समय चलाने वाले व्यक्ति के हाथ में ही रहता है, उसको वो फेंकता नहीं है। जैसे बंदूक है वो एक अस्त्र है, उसको दूर से गोली मार दी जाती है, लेकिन जो शस्त्र है उसको हाथ में रहकर ही वह अटैक कर किया जाता है। तो तलवार से हमला करना वाक्य में हमलावर प्रयोग करता है एक शस्त्र का, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस पे, शस्त्र होता है वो। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, एटी, प्लुत क्या है? अब प्लुत होते क्या हैं? अब जिन स्वरों के उच्चारण में ज़्यादा समय लगता है, यानी जो दीर्घ स्वर होते हैं उनसे भी ज़्यादा यहाँ इसमें समय लग जाता है, तो उसे प्लुत कहते हैं। ये भी एक स्वर का ही एक भेद है। ओके, तो option A is correct. Question number eighty one है, सरोज स्मृति शोक गीत के लेखक कौन है? अब ये जो सरोज स्मृति गीत है इसके लेखक हैं Suryakant Tripathi Nirala. Option C is correct. Question number eighty two है, कौन सा उपन्यास मुंशी प्रेमचंद ने पूरा नहीं लिखा है? ये तो काफ़ी टफ क्वेश्चन है।
लाइक ट्वेल्थ लेवल के अगर किसी ने डेप्थ में पढ़ी है तभी इनके आंसर कर पाएगा, नॉर्मल बंदा तो कहाँ कर पाएगा इनके आंसर। <laughs> अगर मैं अपनी बात करूँ तो, क्योंकि I am not a Hindi student. तो इनमें से कोई भी उपन्यास अधूरा नहीं छोड़ा उन्होंने। ये तो कंप्लीट किए थे गोदान, कर्मभूमि और रंगभूमि। एक उपन्यास था उनका मंगलसूत्र नाम था उसका, वो उन्होंने कंप्लीट नहीं किया था, वो उनके लड़के ने पूरा किया था अकॉर्डिंग टू गूगल, क्योंकि इसका मुझे भी पता नहीं था। तो ऑप्शन डी इज़ करेक्ट है। ओके, क्वेश्चन नंबर 83 है, किस कहानी के लेखक पंडित चंद्रधर गुलेरी नहीं है? देखिए ईदगाह ये चंद पंडित चंद्रधर जो गुलेरी हैं इन्होंने नहीं लिखी है। ये एक्चुअल में ये ईदगाह जो कहानी है ये मुंशी प्रेमचंद की है, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 84 है, कौन सा मिलान लिपियों की दृष्टि से सही नहीं है? इंग्लिश, रोमन, पंजाबी गुरुमुखी लिपि है, मराठी अरा और ब्रजभाषा हिंदी से ही बनी, ठीक है, ये तो करेक्ट है। अब ये जो यहाँ पे अरा लिपि है ये अब ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि ये ये एक भाषा नहीं है, ये एक लिपि है, तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा इसका। इसे I think Aramaic लिपि कहते हैं। ये अशोक, जो सम्राट अशोक थे, उनके शिलालेखों में इस लिपि में कुछ लिखा गया है जो मिला है। ओके, शिलालेख, तो ऑप्शन सी करेक्ट है, ये मैच नहीं हो रहे हैं, ये बेमेलान सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर 85 है, वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को क्या कहते हैं? देखिए वाक्य में जो शब्द प्रयुक्त शब्द होते हैं उनको कहते हैं हम पद। ऑप्शन डी इज करेक्ट, वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को पद कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 86 है, निम्नलिखित में से कौन सा योगरूढ़ है? तो इनमें से कोई सा भी योगरूढ़ नहीं है। I think option D is correct, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 87 है, कामायनी एक महाकाव्य है, वाक्य में कामायनी शब्द का कौन सा, कामायनी शब्द पर कौन सा विराम चिन्ह लगा है? I think option C correct होगा, आंसर होगा इसका। इस क्वेश्चन में मेरे को डाउट ही है, तो मैं इसमें question number I think option C correct है, उद्धरण चिन्ह, लेकिन हम इसको सस्पेंस में ही रखेंगे। अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं पिन कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर 88, गजानन शब्द में कौन सा समास है? तो गजानन में बहुव्रीहि समास है, क्योंकि हाथी के समान है गर्दन जिसकी या मुंह जिसका, यानी यहाँ पे श्री गणेश की बात हो रही है, तो जब किसी तीसरे की बात हो तो वो अव्ययीभाव समास कहलाता है। या अब यहाँ तो ऑप्शन 2 में नहीं है, ऊपर होगा, तो ऑप्शन डी करेक्ट है, अव्ययीभाव समास, सॉरी बहुव्रीहि समास, बहुव्रीहि समास है ये। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा 88 का। क्वेश्चन नंबर 89 है, कौन सा मेल सही नहीं है? आधुनिक मीरा महादेवी VERMA, I think option C is correct. Question number 90 है, यामा के लिए भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्राप्त करता है। यामा के लिए जो भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार है ये महादेवी VERMA को मिला था। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा इसका। 1982 में ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्हें यामा के लिए प्रदान किया गया था। कब किया गया था? 1982 में, सन भी याद रखिएगा। सो, ये थे हिंदी सेक्शन के 30 क्वेश्चन। हिंदी का स्टैंडर्ड काफ़ी अच्छा था, लिटरेचर से भी काफ़ी क्वेश्चंस आए थे। सो आई थिंक आपका भी एग्जामिनेशन बहुत अच्छा हुआ होगा। All the very best and the luck for your future. Channel पे आप नए हैं तो subscribe कीजिए। Thank you so much for watching this video till the end. God bless you all.